यात्रियों की सुविधा के लिए शहर और देहात में चलाई जा रही इलेक्ट्रिक बसों का किराया बढ़ने जा रहा है। मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी की अध्यक्षता में बैठक हुई। बैठक में नगरीय बस सेवा में किराया बढ़ाए जाने का प्रस्ताव रखा गया। यह प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। किराए में बढ़ोतरी होने से यात्रियों की जेब पर बोझ पड़ेगा।
एसी इलेक्ट्रिक बसों में सफर करने वाले यात्रियों के लिए बुरी खबर है। मंडलायुक्त की बैठक में किराया बढ़ोतरी के लिए प्रस्ताव रखा गया है। यात्रियों की सुविधा के लिए शहर देहात में करीब 100 बसों का संचालन किया जा रहा है। सुविधाओं से लैस नगरीय बस सेवा का किराया बढ़ाने पर यात्रियों की जेब पर भार पड़ेगा। मंडलायुक्त रितु माहेश्वरी की अध्यक्षता में आगरा मथुरा ट्रांसपोर्ट सर्विस की सत्ताईसवीं बैठक हुई। बैठक में नगरीय बस सेवा में किराया बढ़ोतरी का प्रस्ताव रखा गया। प्रमुख सचिव द्वारा गठित निधि प्रबंध समिति की बैठक में दिए गए निर्देश के अनुपालन में प्रस्ताव शासन को भेजा है। इसके साथ ही शहर देहात में नगरीय बस सेवा के लिए स्टॉपेज भी नहीं बनाए गए हैं। इस पर मंडलायुक्त ने नाराजगी जताई है। मंडलायुक्त ने नगर आयुक्त को स्टॉपेज बनाए जाने के निर्देश दिए हैं, जिससे बस स्टॉपेज पर खड़ी होकर सवारी ले सके। स्टॉपेज बनने से शहर के व्यस्ततम मार्ग एमजी रोड पर जाम नहीं लगेगा। वर्तमान में नगरीय बस सेवा के चालक चाहे जहां बस खड़ी कर कर सवारी बैठा रहे। महात्मा गांधी मार्ग पर इस तरह बस खड़ी होने से जाम के हालात पैदा होते हैं। ताज डिपो का निरीक्षण करने पर लापरवाही मिलने से नोडल अधिकारी एस एल शर्मा ने फोरमैन लेखपाल को निलंबित कर दिया। नोडल अधिकारी को डिपो में बसों की कमी के साथ अनियमितताएं मिली, जिसकी गाज फोरमैन पर गिर गई। SeaNews के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।